इस वीडियो में Pre raphaelite किसको बोलते हैं, हिंदी और English में इसको अच्छी तरह से समझेंगे, एग्जाम्पल से अच्छी तरह से जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, Pre raphaelite मतलब ये है कि Pre raphaelite was या is a movement in English literature during Victorian age. Queen Victoria के टाइम में, समय में Pre raphaelite एक मूवमेंट हुआ करता था। कुछ लोग थे जिन्होंने इस मूवमेंट को स्टार्ट किया था। उनका मकसद था कि आर्ट को, पेंटिंग को लिटरेचर के साथ में कनेक्ट किया जाए। मतलब पोएट्री जब लिखते थे वो लोग तो आर्ट के थ्रू से पोएट्री करते थे, उसमें जो है पेंटिंग के थ्रू से आर्ट बनाते थे, फिर पोएट्री करते थे। तो हिंदी में अर्थ हुआ Pre raphaelite का पूर्व राफेलाइट, पूर्व राफेली, मतलब वो कलाकार जिसका उद्देश्य, जिसका मकसद ऐसी कला का निर्माण करना होता था जो कि राफेल से पहले प्रचलित थी। राफेल इटली के रिनेसेंस के टाइम में बहुत बड़े पेंटर थे। मेडोना एंड चाइल्ड की पेंटिंग उन्होंने की थी, काफ़ी प्रचलित है, विश्व प्रसिद्ध है। English में इसको समझते हैं कि poet and painters dedicated to restoring early Renaissance ideals of Italy. जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि हाई रेनेसेंस के टाइम में राफेल पेंटर थे इटली में, जो मतलब पेंटिंग किया करते थे। चलिए इसको समझते हैं एग्जाम्पल से। देखिए, the Pre raphaelite brotherhood was founded in 1848 by three Royal Academy students. मतलब पी Pre raphaelite ब्रदरहुड की स्थापना 1848 में राफेल अकादमी के तीन छात्रों के द्वारा की गई थी। और वो कौन कौन से छात्र हैं? वो छात्र हैं जो the founders of Pre raphaelite were Dante Gabriel Rossetti, William Holman Hunt and John Everett Millais. मतलब Pre raphaelite के संस्थापक Dante Gabriel Rossetti, William Holman Hunt और जॉन एवरेट मिलाइस थे। ठीक है, तो उम्मीद आपने Pre raphaelite को English और हिंदी में दोनों में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.